हाई फोक्स, मैं हूं ऋषभ और आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे sql interview question. तो हमारी जो sql interview की जो सीरीज थी उसका ये सेकंड वीडियो है। तो आज जो क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इन क्वेश्चन को ऑलरेडी काफ़ी product based companies में पूछा गया है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो जो सबसे पहला क्वेश्चन है, list all the matches between teams if matches are played once. ठीक है, तो लेफ्ट साइड में आप देखो इनपुट टेबल है जिसपे हमारे पास चार टीम के नेम दिए हुए हैं और राइट साइड में आउटपुट है जिनमें इन्हीं टीम्स के बीच में मैच कराए हुए हैं। ठीक है, तो मतलब इनपुट देख के तो काफ़ी इजी लगता है बट आउटपुट बनाने में काफ़ी मेहनत है। और नीचे जो टेबल है, जो इनपुट टेबल है, इसको बनाने के लिए मैंने क्वेरी दी है, तो आप भी इसको बना सकते हो किसी भी सीक्वल में। तो अगर आप इनपुट टेबल देखते हो तो मेरे पास चार टीम्स के नेम है, बट आउटपुट में आप देखते हो तो मेरे पास छः रो का आउटपुट आ रहा है, है ना। तो ये कैसे आ रहा है, तो इसके लिए एक्चुअली बेसिक चीज़ होता है कि अगर चार टीम्स के बीच में एक एक मैच कराए जाएँ तो टोटल छः मैच होंगे। ठीक है, अब ये कैसे निकालना या कैसे पता लगेगा आपको, तो इसके लिए हम लोग मैथ्स का परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं। तो अगेन जो लोग बोलते हैं ना कि data analyst जॉब में कहाँ पे मैथ्स यूज़ होता है, कहाँ पे स्टैटिस्टिक्स यूज़ होता है, तो आप यहाँ पे एक एग्जांपल देख सकते हो। इसको समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल कंसिडर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो परमुटेशन कॉम्बिनेशन के लिए हम लोग जो फॉर्मूला यूज़ करते हैं, तो आप राइट साइड में देखो एन सी आर लिखा हुआ है। ठीक है, एन का मतलब होता है फैक्टोरियल एन, इसको अगर हम लोग एक्सपेंड करते हैं, और नीचे फॉर्मूला होता है N minus R into R. ठीक है, आर फैक्टोरियल है, एन माइनस आर भी फैक्टोरियल है। अब फैक्टोरियल क्या होता है वो ऊपर दिया हुआ है, एन फैक्टोरियल का मतलब होता है N into N minus one into N minus one और लास्ट में आ जाएगा आपका थ्री टू वन। ठीक है, तो ये बेसिक फॉर्मूला होता है। अगर आपको ज़्यादा समझ में ना आए तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी आप बस ये इस चीज़ पे ध्यान रखो कि इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं। अभी मैं थोड़ा सा आपको बस इसके पीछे का मैथ्स बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझने में ईजी हो। तो अगर आप क्वेश्चन देखते हो हमारे, तो हमारे क्वेश्चन बोला गया था कि चार टीम है और मैं बता रहा हूँ कि छः मैचेस होंगे। तो ये कैसे होंगे, तो आप देखो यहाँ पे क्या करना है, एन की वैल्यू हो जाएगी आपकी फोर, तो राइट साइड में यहाँ पे फोर हो जाएगा, और आर की वैल्यू हो जाएगी टू, मतलब ये हो जाएगा फोर सी टू। ठीक है, और इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो यहाँ पे एन और आर की वैल्यू को रिप्लेस कर देंगे, तो आप देखो ऐसा आएगा कुछ, factorial four by factorial two into factorial into four minus two का फैक्टोरियल। ठीक है, तो अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो आपका जो आंसर आता है वो सिक्स आता है। तो इसलिए जो टोटल मैचेस होंगे चार टीम के बीच में वो छः होंगे। अगर यहाँ पे तीन टीम होती तो आपके जो मैचेस होते वो तीन होते, क्योंकि अगर आप यहाँ पे थ्री सी टू करते इसको और इसको सॉल्व करते तो आपका रिजल्ट आता थ्री मैचेस। ठीक है, तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं, ये बेसिक मैथ्स हो गई। तो अगर आपको इसकी मैथ समझ में नहीं आ रही तो कोई दिक्कत नहीं, आप बस के सॉल्यूशन पे ध्यान दीजिए। ठीक है, तो सॉल्यूशन अपना हम लोग सीक्वल में सॉल्व करने से पहले एक बार मैं यहाँ पे समझा देता हूँ आपको। अगर आप एक चीज़ का ध्यान रखते हो कि जैसे ऑस्ट्रेलिया का हम लोगों ने मैच किया India से, फिर इंग्लैंड से और फिर पाकिस्तान से, ठीक है, बट ऑस्ट्रेलिया का हम लोगों ने कहीं पे ऑस्ट्रेलिया से नहीं किया क्योंकि कोई टीम खुद से मैच नहीं कर सकती है ना, मतलब India India के साथ कैसे खेलेगी। ठीक है, तो वो चीज़ का ध्यान रखना है। दूसरा चीज़, अगर मैं बोलता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया वर्सेस India हुआ है तो यहाँ पे आप देखो कहीं पे भी India वर्सेस ऑस्ट्रेलिया नहीं मिलेगा आपको। ठीक है, क्योंकि सेम चीज़ हो जाएगा ना वो, India वर्सेस ऑस्ट्रेलिया हो या ऑस्ट्रेलिया वर्सेस India हो, बात तो एक ही हुई ना, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखा गया यहाँ पे। ठीक है, अब चलते हैं सीक्वल में और उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये आगे हम लोग सीक्वल में सबसे पहले हम लोग अपना टेबल देख लेते हैं, इनपुट टेबल। ठीक है, तो मैं बोलता हूँ सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम, जो टेबल का नाम है वो है मैच, इसको करते हैं रन।
तो आउटपुट हमारे पास चार कंट्रीज़ के नेम है, चार टीम के नेम है, मतलब India, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसमें अभी जैसे मेरे पास कोई इंडेक्स कॉलम नहीं है, है ना, मतलब कोई नंबर कॉलम नहीं है, वो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी आगे जो कंडीशन हम लोग लाएंगे उसमें यूज़ होगा। तो एक बार मैं यहाँ पे इसको क्वेरी लिख देता हूँ, फिर आपको मैं समझाता हूँ कहाँ पे वो यूज़ होगा, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, रो नंबर, एक आईडी कॉलम बनाने के लिए एक रो नंबर फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ मैं। ये एक विंडोज़ फंक्शन होता है और इसकी हेल्प से क्या करते हो आप, जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनको एक नंबर दे देता है, ठीक है, सीरियल नंबर दे देता है, बस इतना ही करता है, ठीक है। तो मैं बोलता हूँ सेलेक्ट सब कुछ, इसके अलावा मुझे चाहिए रो नंबर, तो आप बोलो रो अंडरस्कोर नंबर, ठीक है। और जब भी आप विंडो फंक्शन यूज़ करते हो तो आपको ओवर क्लॉज यूज़ करना होता है, ओवर, और पार्टीशन का इसमें ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पे सीधे ऑर्डर बाय लगा दे रहा हूँ, ठीक है। ऑर्डर बाय मैं कर रहा हूँ टीम और असेंडिंग ऑर्डर में, तो आप चाहो तो लिखो, ना भी लिखोगे तो चलेगा असेंडिंग, ठीक है। और इस कॉलम का नाम दे दे रहा हूँ मैं एज आईडी, ठीक है, कुछ भी आप नाम दे सकते हो, तो मैं आईडी दे दे रहा हूँ, और फ्रॉम मैच हो गया, ठीक है। इसको करते हैं रन। तो अब आउटपुट देखो, आपके पास टीम्स के नेम तो थे ही जैसा था, एक नया आईडी कॉलम आ गया जिसमें आपको वन टू थ्री फोर एक सीरियल नंबर मिल गया। अब नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करेंगे, इसी सेम टेबल को हम लोग ज्वाइन कर देंगे सेल्फ ज्वाइन की हेल्प से, ठीक है। तो उससे होगा क्या, ये ऑस्ट्रेलिया जितनी भी बार आपको यहाँ पे डिफरेंट टीम्स दिख रहे हैं उससे ज्वाइन हो जाएगा, ऐसे ही इंग्लैंड, ऐसे ही India और ऐसे ही पाकिस्तान, ठीक है, ताकि ये हम लोग को कॉम्बिनेशन मिल जाए, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इन सबके साथ एक कॉम्बिनेशन मिल जाए, इसलिए हम लोग सेल्फ ज्वाइन का यूज़ कर रहे हैं। और एक और चीज़, मुझे ये रो नंबर भी चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इस क्वेरी को मैं डाल दूंगा सी टी क्वेरी के अंदर, ठीक है, ताकि एक टेम्परेरी टेबल में ये स्टोर हो जाए। अब जिसको सी टी नहीं पता तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी कोर्स बना रखा है, है ना, एक ट्यूटोरियल बना रखा है, एक वीडियो बना रखा है, तो आप उसको देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं बोलता हूँ विद सी टी, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, तो उसका मैं सी टी नाम दे दे रहा हूँ, चलो स्मॉल दे देते हैं, विद सी टी ई एज, और ये ब्रैकेट के अंदर आएगा, तो यहाँ पे ओपन ब्रैकेट कर रहा हूँ और इसको यहाँ पे लाके क्लोज कर दे रहा हूँ। अब सी टी के बाद जब इसमें से मुझे डेटा सेलेक्ट करना होगा तो मैं बोल रहा हूँ सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम सी टी ई और इसको बोल दे रहा हूँ एज ए, तो आप कुछ भी नाम दे सकते हो, इस टेबल का नाम मैं ए दे दे रहा हूँ, जो सी टी को मैंने सेलेक्ट किया इसको दे दे रहा हूँ, और इसको मुझे ज्वाइन करना है, ठीक है। तो मैं बोलूँगा ज्वाइन सी टी ई एज बी, ठीक है। ज्वाइन किस पे करना है, तो ज्वाइन मुझे करना है on A dot teams B dot teams, ठीक है। तो टीम्स कॉलम के ऊपर ज्वाइन कर रहा हूँ। ए का मतलब क्या हो गया, उसी सिटी टेबल को मैंने एक बार ए बोल दिया है और उसी सिटी टेबल को मैंने एक बार बी बोल दिया है, ठीक है। है एक ही टेबल बस दो बार बोला है क्योंकि सेल्फ ज्वाइन में आपको उसी टेबल के ऊपर ज्वाइन लगाना होता है। टीम्स के ऊपर ज्वाइन लगा दिया, ठीक है। अगर इसको रन करता हूँ तो अब आप आउटपुट देखो क्या आ रहा है।
अब अगर आप आउटपुट देखते हो तो टोटल हमारे पास 12 रोज आ रही हैं, जबकि हमको पता है कि हमारे आउटपुट में सिक्स रोज होनी चाहिए थी, ठीक है। तो एक्स्ट्रा क्यों आ रही है तो मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप सबसे पहला देखो यहाँ पे इसने ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड किया, अब आप इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया भी इसने कर रखा है, ठीक है। ऐसे ही अगर आप इंग्लैंड वर्सेस India देखोगे तो अभी India वर्सेस इंग्लैंड भी किया होगा, यहाँ पे देखो आप, है ना। तो ये सारे मैचेस रिपीट हो रहे हैं। अब यहाँ पे आता है इस क्वेश्चन का सबसे ट्रिकी पार्ट, जो कि है कि ये जो आपको डुप्लीकेट्स वैल्यूज आ रही है ना, जैसे India versus Australia, Australia versus India, same चीज़ है, उनको कैसे रिमूव करना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो आईडी दो कॉलम है ना, इनकी हेल्प लेंगे। तो क्या करेंगे, सिंपल हम लोग एक लगाएंगे वेयर क्लॉज, जहां पे मैं बोलूंगा ए डॉट आई डी हो लेस देन, ठीक है, बी डॉट आई डी से। इसका मतलब जो टेबल ए में आईडी कॉलम है वो मेरा स्मॉलर होना चाहिए टेबल बी से। इससे क्या होगा, जो डुप्लीकेट वैल्यूज आ रही थी ना, जैसे India versus Australia, Australia versus India, ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग रन करते हैं, कुछ चेंज नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ एक कंडीशन ऐड करिए। अब आप आउटपुट देखो, अब आउटपुट में आपके पास सिर्फ और सिर्फ सिक्स रोज आ रही हैं, जो कि हमारा आउटपुट डेटा होगा। अब आप देखो जैसे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड है, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस India है, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान है। अब आपको दोबारा ये तीन कॉम्बिनेशन नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको एक और बात जल्दी से समझा देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, एक रो नंबर ऐड किया। रो नंबर ऐड करने के बाद हम लोगों ने क्या किया, उसको एक सीटी टेबल में डाल दिया, ठीक है। सीटी के अंदर इसलिए डाला ताकि वो टेम्परेरी टेबल में मेरा रो नंबर के साथ मेरा टीम का नाम आ जाए, इसलिए मैंने सीटी का यहाँ पे यूज़ किया। उसके बाद यहाँ पे एक सिंपल सेल्फ ज्वाइन लगाया, ठीक है। सेल्फ ज्वाइन में दिक्कत ये हो रहा था कि डुप्लीकेट वैल्यूज आ रही थी टीम की, तो उनको रिमूव करने के लिए हम लोगों ने लास्ट में एक कंडीशन लगा दिया है, जिसमें बोला है कि ए I D जो है वो स्मॉलर होना चाहिए बी I D से, ठीक है। मतलब टेबल ए का जो आईडी कॉलम है वो स्मॉलर होना चाहिए टेबल बी के कॉलम से। बस इस इसके बाद आपको जो आपको आउटपुट चाहिए था वो आ गया। एक चीज़ का आप और काम इसमें कर सकते हो, जैसे कि मुझे अगर ये दोनों आईडी कॉलम नहीं चाहिए और टीम का ही नाम चाहिए, तो यहाँ पे सेलेक्ट सब कुछ की जगह आप ऐसा बोलो ए डॉट टीम, और इसको आप बोल दो एज, जैसे मैं बोलता हूँ टीम ए, ठीक है, और ऐसे मैं बोलता हूँ बी डॉट टीम, इसको आप बोल सकते हो एज टीम बी, ठीक है। देखने में थोड़ा सुंदर लगेगा और ऐसा कुछ है नहीं। अब इसको रन करते हैं सब कुछ एक साथ, तो आउटपुट देख सकते हो आप, टीम ए टीम बी आ गया और इन दोनों के जो मैचेस हैं। तो इस तरीके से आप मल्टीपल टीम्स के बीच में फिक्चर बना सकते हो। और इसी सेम आउटपुट को मैंने आपके साथ इस PDF में भी शेयर किया है, ठीक है। तो इस PDF का लिंक अगेन डिस्क्रिप्शन होगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है write a query to get the output, ठीक है। सिंपल आपको एक क्वेरी लिखना है आउटपुट लाने के लिए। अब इनपुट क्या है, आपके पास एक टेबल है जिसके अंदर दो कॉलम है, एक तो आईडी दूसरा नेम। आईडी में क्या है, सिंपल वन से लेके एट तक कुछ आईडीज दी हुई हैं और नेम दिया हुआ है, इस एम्प्लॉय के नाम है, ठीक है। बट आउटपुट में क्या चाहिए इसको, ये जो सेम आपकी जो नेम है ये आपको इस इस तरीके से चाहिए, मतलब आपको one comma employee one, two comma employee two, मतलब क्या कर रहा है ये आईडी और एम्प्लॉय के नेम को पहली चीज़ कॉन्कैटिनेट कर रहा है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या कर रहा है ये उन दोनों को कॉमा सेपरेट करके एक साथ लेके आ रहा है।
ठीक है, मतलब पहले वन और टू का ग्रुप बनाया, फिर थ्री फोर का, फाइव और सिक्स का और सेवन और एट का ग्रुप बनाया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को टोटल हम लोग फोर स्टेप्स में सॉल्व करेंगे। सबसे पहला स्टेप होगा कि जो आईडी और जो नेम है इनको हम लोग कॉन्कैटिनेट करेंगे। दूसरा स्टेप होगा इसमें एक हम लोग विंडो फंक्शन यूज करेंगे जिसको हम लोग एनटाइल बोलते हैं। ठीक है, तो I don't know आपको ये पता है कि नहीं, एनटाइल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। वो क्या करता है कि आपके पास जितना भी एक रो में डेटा है उनको वो इक्वल नंबर ऑफ ग्रुप्स में डिस्ट्रीब्यूट करता है जितना वैल्यू आप देते हो। जैसे कि मैं बोलता हूँ अगर एनटाइल के अंदर वैल्यू पास करता हूँ टू, मतलब तो अगर आपके पास दस रो का डेटा है तो टू ग्रुप को बनाएगा, तो टू मतलब पाँच टॉप के रो अलग कर देगा, बॉटम के पांच रो एक अलग ग्रुप में डाल देगा। और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी हम लोग एलटाइन फंक्शन का यूज करेंगे। अगर आप यहाँ पे देखो टोटल मेरे पास एट रोज है, बट अगर आप राइट साइड में आउटपुट देखते हो मेरे पास चार रो आ रहा है, मतलब हम लोग दो दो के ग्रुप बना सकते हैं। तीसरा हम लोग इसमें यूज करेंगे स्ट्रिंग एग्रीगेट फंक्शन। ये क्या करता है, जो मल्टीपल स्ट्रिंग्स होती है उनको एग्रीगेट मतलब उनको कॉन्कैटिनेट करता है। और सबसे लास्ट में फिर हम लोग डेटा को ग्रुप बाई कर देंगे। अब चलते हैं सीक्वल में और उसको सॉल्व करते हैं। तो ये आगे हम लोग सीक्वल में सबसे पहले हम लोग इनपुट डेटा देख लेते हैं। तो सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम टेबल का नाम है मेरा एम्प्लॉय ई एम पी, इसको करते हैं रन। तो आप देख सकते हो मेरे पास जो इनपुट डेटा है दो कॉलम है, आईडी और नेम। ठीक है, तो सबसे पहला चीज़ हम लोग को इसको कॉन्कैटिनेट करना होगा। तो हम लोग बोलेंगे सेलेक्ट सब कुछ और यूज़ करेंगे कॉन्कैट। और कॉन्कैट क्या करना है मुझे, आ, सबसे पहले आईडी कॉन्कैटिनेट करना है। उसके बाद अब इसमें बीच में स्पेस डालने के लिए मैं क्या करूँगा, क्योंकि जो मेरा आउटपुट है उसमें एम्प्लॉय आईडी और नेम के बीच में स्पेस है। ठीक है, अगर आपको अभी समझ में नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं, अभी मैं नहीं डाल रहा, आपको बाद में समझा दूंगा। ठीक है, यहाँ पे नेम को मैंने किया कॉन्कैटिनेट, और इसको कुछ भी आप नेम दे सकते हो, तो जैसे नाम दे देता हूँ मैं कॉन्कैटी दे देता हूँ। ठीक है, कौन नाम दे देता हूँ, ठीक है, कुछ भी आप दे सकते हो। और ठीक है, इसको करते हैं रन। तो आप देखो यहाँ पे एक नया कॉलम आ गया मेरे पास, ये दो कॉलम तो थे ही, जो कि कौन जिसका नाम हम लोगों ने रखा था। अब देखो इसमें क्या है, वन और एम्प्लॉय के बीच में कोई स्पेस नहीं है, देख रहे आपको, मतलब सब एकदम साथ ही साथ में खड़े हैं। वो स्पेस देने के लिए यहाँ पे मैं डाल रहा था, आ, यहाँ पे एक स्पेस दे रहा था, तो स्पेस देने के लिए आपको कोट्स के बीच में स्पेस देना होगा। तो ये सिंगल कोट्स है, उसके बीच में एक स्पेस मैंने दिया। ठीक है, अब देखो अब आपका आउटपुट थोड़ा सुंदर लगेगा। तो आउटपुट देख सकते हो, अभी इसमें बीच में एक गैप आ गया। ठीक है, वन और एम्प्लॉय के बीच में एक गैप आ गया, तो अभी ये ठीक है, मतलब ऐसा ही हम लोग का आउटपुट चाहिए था। अब नेक्स्ट हम लोग इसमें यूज़ करते हैं एनटाइल फंक्शन को। ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे कॉमा, उसको नेक्स्ट लाइन में लिख देता हूँ मैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एनटाइल, ब्रैकेट लगाऊंगा। अब आपको एनटाइल फंक्शन के लिए इसमें जितना भी वैल्यू, मतलब जितने ग्रुप बनाने हैं वो वैल्यू पास करनी होगी। तो मेरे पास टोटल एट रोज हैं और मुझे दो दो के ग्रुप बनाने हैं, मतलब चार रो का डेटा चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे फोर पास कर दूंगा। ठीक है, तो फोर से क्या होगा कि चार ग्रुप बना देगा। तो अगर एट है आपके पास, एट रोज का, उनका चार ग्रुप बनाएगा, मतलब सभी ग्रुप में दो दो वैल्यूज आएंगी और मुझे आउटपुट में भी यही चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया। और जब भी आप विंडो फंक्शन यूज़ करते हो तो ओवर क्लॉज तो आपके साथ चलता ही चलता है, पार्टीशन की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैं बोल दे रहा हूँ ऑर्डर बाय आईडी। ठीक है, हाँ, असेंडिंग लिखने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी मैं बेस्ट प्रैक्टिस है तो लिख देता हूँ। और इस टेबल का नाम मैं बोल देता हूँ ग्रुप्स। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अभी हम लोग ग्रुप्स बना रहे हैं। ये हो गया। अब इसको करते हैं रन।
तो अब देखो इसने क्या किया है, वन और टू को एक ग्रुप में डाला है वन, थ्री और फोर को एक ग्रुप में डाला है टू, फोर और फाइव और सिक्स को एक ग्रुप में डाला है थ्री, और सेवन और एट को डाला है एक ग्रुप में फोर। अब इसके बाद इस वाली क्वेरी को हम लोग इनर क्वेरी में डाल देंगे, क्योंकि हम लोग चाहते हैं ये डेटा हमारा सेव हो जाए। तो मैं बोलता हूँ विद टेबल का नाम दे दे रहा हूँ विद सी टी एज, तो ये हमारा सी टी क्लॉज हो गया। इसके बाद हम लोग स्ट्रिंग एग्रीगेट फंक्शन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं बोलता हूँ स्ट्रिंग एग्रीगेट, और मुझे किसके ऊपर लगाना है, तो ये मुझे लगाना है जो मेरा कॉन, जो मैंने नया कॉलम बनाया है, ठीक है, उसके ऊपर लगाना है, और बीच में एक मुझे कॉमा लगाना होगा, ठीक है। तो ये कॉमा दे दे रहा हूँ। अभी कॉमा के बाद स्पेस भी लगेगा तो वो भी मैं ऐड कर दे रहा हूँ, और इस कॉलम का मैं नाम दे दे रहा हूँ एज रिजल्ट, ठीक है। और इसके बाद दूसरा जो मुझे कॉलम चाहिए वो है ग्रुप्स फ्रॉम सी टी ई, और इसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे ग्रुप बाय, किसके बेसिस पे, ग्रुप्स के बेसिस पे ग्रुप करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे वन दो बार आ रहा है, टू दो बार आ रहा है, तो ये कंबाइन होके एक ग्रुप बन जाएगा। और ये सब कुछ होने के बाद डेटा को मुझे सॉर्ट करना है, तो सॉर्ट भी मैं कर दूंगा ऑर्डर बाय ग्रुप्स, ठीक है। तो अगर इसको रन करते हैं तो मैं आपको आउटपुट दिखा देता हूँ एक बार, थोड़ा सा और जगह दे दो भाई, रन। तो आप देख सकते हो हमारा आउटपुट आ चुका है। आ, इसको मैं थोड़ा सा एक्सपेंड कर दे रहा हूँ इस कॉलम को। अब आप देखो यहाँ पे एम्प्लॉय वन, एम्प्लॉय टू है, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स और सेवन और एट, ठीक है। और यहाँ पे ग्रुप है। तो यही हम लोग को अपना आउटपुट चाहिए था जो कि परफेक्ट आ चुका है। एक और चीज़, अगर आपको डाउट है कि स्ट्रिंग फंक्शन या स्ट्रिंग एग्रीगेट फंक्शन करता क्या है, तो मैं आपको एक बार एग्जांपल से समझा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ, जैसे इसी को उठा लेते हैं यार, मेहनत क्यों करना। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ सेलेक्ट स्ट्रिंग एग्रीगेट, और कौन की जगह मैं आपको एग्जांपल देने के लिए मैं समझा देता हूँ कि कर क्या रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ नेम एज रिजल्ट, इसको उड़ा देता हूँ, और फ्रॉम टेबल का नाम, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए स्ट्रिंग एग्रीगेट करता क्या है। तो एक्चुअली स्ट्रिंग एग्रीगेट जितने भी आपको इस कॉलम के टेबल के अंदर नाम दिखेंगे, जैसे एम्प्लॉय वन, एम्प्लॉय टू, उन सबको ये कॉमा सेपरेटेड के बेसिस पे जो भी आप दोगे ऑप्शन, जैसे यहाँ पे मैंने कॉमा दिया हुआ है और एक स्पेस दिया हुआ है, इसके बेसिस पे वो सबको कॉन्कैटिनेट करके एक लाइन में दिखाएगा। दिखाता हूँ मैं आपको। तो आउटपुट देखो यहाँ पे आप, ये देखो मेरे पास एट एम्प्लॉय थे, सबको इसने एक कॉमा सेपरेट करके सबको ऐड कर दिया है, ठीक है। तो ये स्ट्रिंग एग्रीगेट का काम करता है, ये जो स्ट्रिंग एग्रीगेट है फंक्शन ऐसे काम करता है। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे स्ट्रिंग एग्रीगेट फंक्शन को यूज़ किया, एक कॉमा के बाद स्पेस दिया। दूसरा चीज़ हम लोगों ने बोला कि आप कॉन्कैटिनेट तो करो स्ट्रिंग्स को, बट किसके बेसिस पे, ग्रुप बाय के बेसिस पे। तो उससे होगा क्या, जो ग्रुप वन के अंदर है उनको ये कॉन्कैटिनेट करेगा पहले, फिर दूसरा जाएगा ग्रुप टू के अंदर जो है तो उनको कॉन्कैटिनेट करेगा, ऐसी और थ्री और फोर के लिए भी करेगा, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ अब क्लियर हो गई हो। और इसी सेम आउटपुट को मैंने इस PDF में भी पेस्ट कर दिया, तो आप यहाँ से भी इसको डाउनलोड करके आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो I hope आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।